परम्पुजय बोदिसत बाबा साथ डॉक्टर भीमरावा मेटकरजी द्वारा जो हमें ग्यार्वी प्रतिग्या दी गई है वह है कि मैं बहुत धर्म के अस्टांग इंग्बार का पालून करूंगा अकर यह अस्टांगिक मार्क है क्या भगवान बुद्ध की सिक्षाओं का सबसे महत्पूर्ण अंग है यह अस्टांगिक मार्क अस्टांगिक मार्क मतलब आठ अंगों वाला मार्क और इसको उस समय की जो पाली भाशा में हैं भगवान बुद्ध ने बहुत अच्छी तरीके से, बहुत व्यापक रूप से समझाया मैं प्रियास करता हूँ, जितना मैं जानता हूँ यह बताने की कि आरिया स्टंग एक मार्ग जो है, उसके आठ अंग है और वो आठों अंग धर्म के तीन जो महत्पूर्ण अंग हैं, उनके अंतरगाद आते हैं तो धर्म के तीन महत्पूर्ण अंग हैं, शील, समाधी और प्रिया तो आरिया स्टंग एक मार्ग के जो आठ अंगे हैं, उनमें से तीन अंग शील के अंतरगाद आते हैं तीन अंग समाधी के अंतर गताते हैं और दो अंग प्रग्या के अंतर गताते हैं यह जो हमारे तीन अंग जो शील के अंतर गताते हैं वो हैं सम्मा वाणी या सम्मा वाचा दूसरा है सम्मा कम्मन्तो यानि सम्यक कर्म तीसरा है सम्मा आजिविका सम्मा आजिवो तो सम्मा जो शब्द है वो सम्यक का यहाँ पे उसे अर्थ निकलता है और सम्मा वाच्छा का मतलब है कि हमारी वाणी ऐसी होनी चाहिए हमारी बोली ऐसी होनी चाहिए जो बिलकुल निश्पाप और निश्कलंक हो वाणी के चार तरह के रूप होते हैं जिस तरह से हम उसको शुद कर सकते हैं जैसे हमारी वाणी से किसी को भी दुख न हो हम ऐसी बाणी न बोलें जिससे किसी को दुख हो मतब गाली ना बोलें हम अपशब्द ना बोलें हमारी वानी जो है वो बिलकुल सम्मेक होनी चाहिए बहुत सही होनी चाहिए हम जूट ना बोलें हम किसी की चुगली न करें और हम बेवज़े की बातें न करें बेकार की बातें न करें ये सम्मावाचा के अंतरगत आता है य दूसरा हम सम्मा कमंतों की जहां बात करते हैं कि जो कर्म है हमारा कर्म जो है वो शरीर से और मन से संब्दित है और शरीर के जो हमारे कर्म है वो कर्म हमारे शुद्ध हो ऐसा बाबा साथ डॉक्टर अमबेट करने भगवान बुद्ध के सिक्षाओं को हमें व्यापक रूप स समझाते हुए बताया है तो जो सम्मक कर्म हैं हमारे उसका सीधा सीधा से है कि हम किसी भी हालत में शरीर से कोई भी ऐसा कर्म ना करें जिससे किसी को दुख पहुँचे मतलब हम प्राणी की हिंसा ना करें हम किसी को मारें नहीं किसी पर अत्याचार ना करें यह हमारे कर्म है विका उससे साधन होना ही चाहिए कोई ना कोई कोई भी ऐसी चाहिए उसका रोजगार का जो भी साधन हो वो होना चाहिए लिकिन वो सम्यक होना चाहिए हमारा रोजगार जिस पे टिका है वो जूट पर आधारित नहों वो अन्या और अत्याचार पर आधारित नहों वो हिंस वो बिल्कुल सम्यक होनी चाहिए सम्यक आजीविका का या सम्यक जीविका का मतलब सिर्फ इतना है अब हम आगए आते हैं कि इसके आगए जो अस्नागीक मार्ग में जो चोथा मार्ग है जो तीन मार्ग, जो तीन बातें समाधी के अंतरगत आती हैं उस पे मैं आगे आपको बताना चाहूंगा कि सम्यक व्यायमो यानि कि सम्यक व्यायम किस बात का व्यायम कोई हमें कसरत करनी है क्या कोई पहलवा नी करनी है क्या नहीं बहुत सिक्षा में जो सम्यक व्यायम का मतलब है वो सीधा सा है कि हमें हर समय इतना जागरुक रहना है ये व्यायम करना है कि हमारे अंदर जो भी बुराईयां है हम उन बुराईयों को बाहर निकाल सकें हम देखें अपने अंदर कि क्या क्या बुराईयां है और जो बुराईयां हैं हम उने बाहर निकाल सकें और फिर उसके बाद अपने मन के दौर इतने कसके बंद कर लें कि कोई बुराई फिर हमारे अंदर आही न सके दूसरा हम उसके बाद हम ये देखें कि जो हमारे अंदर अच्छाई हैं वो अच्छाईयां क्या अच्छाईयां हैं और क्या नहीं हैं तो जो अच्छाई हैं हमारे अंतरगत हम उन अच्छाईयों को देखें और फिर उन अच्छाईयों को हम बढ़ाने का प्रियास करें अच्छे गुनों को बढ़ाने का प्रियास करें और लास्वें कि हमारे अंतरगत हम देखें अपने मन में जहाके कि क्या अच्छाई नहीं है जो अच्छाई नहीं है हमारे अंदर हम उस अच्छाई को अपने अंदर लाने का प्रियास करें सम्मा व्यायाम का यही मतलब है सम्मा व्यायामो जिसे कहा गया है इसके अलावा अब हम आगे बढ़ते हैं तो सम्मा सती, देखें सती शब्द से लोग सोचने लगते हैं सती, क्या ये सती पिर्था वाली सती है, ऐसा नहीं है, सम्मा सती का मतलब है, ये पाली भाशा का शब्द है, उस समय की जो सबसे प्रिछलित भाशा थी, लोग भाशा थी, पाली भाशा, उसी का सब्द है, ये सम इस्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्वि वो सब कुछ वर्तमान में होना है तो हमें इस वर्तमान की प्रतिस सजग रहना है और सजग ये रहना है कि किसी भी हालत में हमसे कोई दुश कर्म नहो पाप कर्म नहो जो कुछ भी हो अच्छा कर्म हो हम इस बात पर अपना ध्यान रखें और अपने आपको हमारी स्मृति इत को करते चले जाएं सम्मा सती का मतलब यही है कि हम सदैव हर समय जाग रूक रहे हैं इसके आगे हम जो छटा अंग है धर्म का सम्मा समाधी सम्मा समाधी समाधी का मतलब है चित्त की एकागरता देखे बध धर्म में या बुद्ध की सिक्षों में चित्त की एकागरता और इस आपका नितांत निर्मल होना चाहिए, उसमें किसी भी किस्म का कलंक, दुश कलंक, कहीं भी किसी तरह की दूशिता उसमें नहीं होनी चाहिए, मन दूशित नहीं होना चाहिए, बिलकुल सच नितांत निर्मल होना चाहिए, लेकिन उससे पहले हम नितांत निर्मल बनाएं मन क क्योंकि दधागत की सारी सिक्षा मन को निर्मल बनाने की है क्योंकि उनका कहना है और ये बिलकु सच है कि मन से ही सारे काम होते है कोई भी चीज, कोई भी बात सबसे पहले उत्पन होती है मन में उसके बाद वो शरीर पर आती है और उसके बाद वाणी से वाणी पर आती है और फिर शरीर पर आती है उसका कर्म जैसा भी मन में आया है विचार वो सब को दिखाई देता है हम उसी तरह से काम करते हैं तो चित्त की एकागरता समाधी का यही मतलब है लेकिन चित्त की एकागरता कई तरह से की जा सकती है किसी बुरी चीज को भी लेके बुरे उद्देश्य को भी लेके हम चित्त को एकागर कर सकते हैं और किसी अच्छी चीज को भी लेके हम चित्त को एकागर कर सकते हैं मन को एकागर कर सकते हैं लेकिन भगवान बुद्ध के द्वारा बताया गया सम्मा समाधी का मतलब है कि चित हमारा इतना एकागर हो जाए इतना स्थिर हो जाए कि कभी भी अच्छे बुरे किसी भी चीज़ से हम पे कोई असर न पड़े हमारा मन बिलकुल एकागर हो जाए ध्यान इतना हमारा एकागर होना चीए कि कोई भी बात हमें वहां से डिगाना सके तो समाधी का मतलब हमारा यही है कि चित्य की एकागरता जिससे हम आगे की यात्रा कर सकते हैं क्योंकि मन इस दुनिया में अगर सबसे शक्तिसाली कोई भी चीज है कोई भी वस्टू कह सकते हैं आप तो वो मन है मन से ही दुनिया के सारे रहशे खुल सकते हैं अगर हम मन को एकागर कर लें और मन को नितांत निर्मल कर लें तो धर्म का जो आठमा आंग है वो है सम्यक दृष्टी यह जो सम्यक दृष्टी है सही माइन में यही ग्यान है सम्नक दिरिष्टि का मतलब है कि आप सही और गलत में बिल्कुल साफ साफ अंतर कर सकें आप जान सकें क्या सही है क्या गलत है और जो कुछ भी हो रहा है उसको बिल्कुल उसी रूप में सच्चाई को बिलकुल उसके नगन रूप में आप देख सकें उससे विचलितना हो और दुनिया में कुछ भी हो जाए कितने ही भी दुख सुख सब कुछ आ जाए लेकिन आप उसमें समान रूप से इस्थिर रह सकें समता के भाव में रह सकें और वो तभी संबफ होगा जब आपके दृष्ट समयक होगी और ये धर्म के जितने भी आठोंग है जिने बाबा साब ने हमें कहा कि अपनी ग्यार्मे प्रतिग्या में कि मैं अस्टांग एक मार्क का पालन करूँगा वो यही भैगवान बुद्ध के बताए हुए अस्टांग एक मार्क है धर्म का मार्क है और इस पे लगातार चलते हुए हम लोग जैसे जैसे हम लोग इस पे चलेंगे तो हमारी दृष्टी समयक दृष्टी बनती चली जाएगी और हम सही और गलत में फर्क महसूस करने लगेंगे जानने लगेंगे और ये सब कुछ आनुभब के आधार पर ही संभव है और तभी संभव है जब हम तथागत के बताए रास्ते पर चलें तो इस तरह से बाबा साब डॉक्टर अमबेट करने हमें धर्म के आठ मार जो तथागत बुद्ध ने समझाए है उन पर चलने का आदेश दिया और ग्यार्मी पृतिग्या में अस्तांगे मार का पालन करने की हमें बात